नुश्कार, मैं हूँ आपके साथ अब शेक्टूडी चौते चरण का मतदान जारी है लेकिन जैसे शेयर बाजार खुला उसमें भूचाल आ गया और लोग कहने लगें कि मोदी की ये हार की निशानी है इसके साथ इसाथ जानकारों की माने तो इसका सबसे ज्यादा असर यूपी में हो रहा है कैया पुरा मामला इस रिपोर्ट में देखिए चोथे चरन का मतदान जारी है और कुछ छिटपुट घटनाओ को छोड़ मतदान सही चल रहा है लेकिन शेयर बाजार ने बड़ा संक्यत दिया और खुलते ही 700 अंक नीचेल उडगाया और पूरे देश में हलचल पैदा कर दी कहा जाने लगा कि नरेंद्र मोदी सरकार जा रही है इसके साथ ही साथ कहा जा रहा है इसका कारण यूपी में बीजेपी का ठीक प्रदर्शन ना करना है क्योंकि तीन चरणों में BJP पिछड रही थी लेकिन चौथे चरण में कुछ आज थी लेकिन वो हो ना सका और चौथे चरण में भी BJP को बड़ा जटका लग रहा है जी हाँ लोकसबाचुनाव 2024 के चोथे चरण का मतदान जारी है इस चरण में यूपी की 13 सीटों पर वोटिंग हो रही है BJP के सामने इस चरण में अपना पिछला प्रदर्शन दोहराने की चुनौती है क्योंकि 2019 में BJP ने इन सभी 13 सीटों पर जीत हासिल की थी खास बात यह है कि 13 सीटों में से 9 सीटों पर 32 फीजदी के वोट शेयर्स के बड़े अंतर से जीत हासिल की थी लेकिन 2024 में ये माहोल गड़बड हो गया है और BJP हाफने लगी है क्योंकि चोथे चरण में कहीं सीटों का मामला फसा हुआ है जैसे कनोज में इस बार BJP के सामने खुद अखिलेश यादम है और ये सीट 2019 में BJP के पास थी लेकिन इस बार BJP के हाथ से सीट फिसल सकती है इसी तरह कई और सीटों पर समीकरण बिगड़ा हुआ है और BJP परिशान है इसलिए शेयर बाजार भी लुढ़क रहा है इसी तरह इटावा सीट पर इस बार त्रिकूने मुकाबला है जहां पीम, मोधी, अमिचा से लेकर राजनाथ चिंग और योगी आधितनाथ तक आ चुके हैं लेकिन BJP उमीदवार के पक्ष में माहुल नहीं बना पाए तो ये सीट भी फस गई इससे कहा जा रहा है कि इस बार यूपी में BJP को काफी ज्यादा सीटे उनकी कम हो रही है इसलिए BJP परिशान है इसके साथ ही साथ चौथे चरण में BJP को मिश्रिक सीतापूर फरुखबाद में जोर का जटका धीरे से लग रहा है और BJP जो 13 सीट जीती थी वो इस बार 5 हार सकती है इसलिए नरींदर मूदी और अमिच्छा परिसान है और चौथे चरण में BJP इंडिया गटबंधन से काफी पीछे चल रही है इसलिए शेयर बाजार भी लुड़क रहा है कहा जाता है कि देश की राजनीती में कुछ भी हल चल होती है तो शेयर बाजार पहले पढ़ता है और शेयर बाजार रियक्ट करता है और इस बार भी शेयर बाजार चार बार लुड़क चुका है जानकारों का कहना है कि तीन चर्णों के बाद बीजेपी पिछड गई और 2019 का प्रदर्शन नहीं दोहरा पाएगी यह कन्फरम हो गया राजरेदी के विशलेशा कह रहे हैं कि इस बार बीजेपी यूपी में आदी सीटें जीत पाएगी जैसे कि यूपी में 80 सीट हैं और यह बात खुल कर कही जाने लगी है और बीजेपी सीटें खाई को कम करने के लिए मेहनत कर रही है लेकिन हो नहीं पा रहा देखना होगा चार जून को क्या होता है और क्या तीसरी बार नरेंदर मोदी पी-म बनते हैं या इंडिया गट बन्दन की सरकार बनती है आपकी क्या कुछ राय है इस पूरी खबर पर कमेंट कर हमें जरूर बताएं नमस्कार